नमस्कार दोस्तों, मैं Acharyavinodhbhardwaj आपका स्वागत करता हूं। आप देख रहे हैं सबसे तेजी से बढ़ता digital channel hs news। इस पे मैं रोजाना लेके आता हूं सिर्फ आपके लिए गुड लक राशिफल, जिससे आपके दिन की शुरुआत अच्छी हो और आप जीवन में खूब तरक्की करें। लेकिन मित्रों, इस कार्यक्रम को देखने के लिए ज़रूरी है आप इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। हमें यूं ही अपना प्यार देते रहें। आज का पंचांग विक्रमी संवत 2076, आज का दिन मंगलवार का है। आज के दिन का सूर्योदय छः बज के पचपन मिनट पे होगा। फाल्गुन मास शुक्ल पक्ष, आज की तिथि द्वितीया है जो देर रात एक बज के उनतालीस मिनट तक है। इसके बाद तृतीया तिथि का मान है। आज का नक्षत्र पूर्वा भाद्रपद है जो शाम को छः बज के ग्यारह मिनट तक है। इसके बाद उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र का मान है। आज का अभिजित मुहूर्त दोपहर बारह बज के बारह मिनट से प्रारंभ होकर के बारह बज के सत्तावन मिनट तक है। आज के दिन का शुभ मुहूर्त दोपहर दो बज के अट्ठाईस मिनट से प्रारंभ होकर के तीन बज के तेरह मिनट तक है। आज के दिन का राहु काल दोपहर तीन बज के चौबीस मिनट से प्रारंभ होकर चार बज के उनचास मिनट तक है। आज के दिन का दिशाशूल उत्तर की ओर है। यदि आवश्यक यात्रा उत्तर की ओर करनी है तो गुड़ खा के यात्रा कर सकते हैं, दिशाशूल का परिहार होगा और आपकी यात्रा भी सफल होगी। आज का त्योहार, आज के दिन त्रिपुरस्कर योग का मान है, साथ ही साथ सर्वार्थ सिद्धि योग का मान है। आज के दिन फुलेरा द्विज है। शास्त्रों में कहा गया है इस रात्रि के समय चंद्र दर्शन करने से तमाम प्रकार के रोग दोष दूर हो जाते हैं। साथ ही साथ एक महापुरुष की आज के दिन जयंती मनाई जाएगी। रामकृष्ण परमहंस जी महाराज की जयंती है, तो हर्षोल्लास के साथ आप लोग भी मनाइएगा। अब बात करते हैं मेष से लेके मीन तक के राशिफल की। मेष राशि, आज का दिन आर्थिक दृष्टि से आपके लिए उत्तम साबित हो सकता है। किसी भी कार्य में आज के दिन आप निवेश कर सकते हैं, क्योंकि आज के दिन निवेश किया हुआ धन आने वाले समय में आपकी सहायता कर सकता है। साथ ही साथ अपनी मधुर वाणी के द्वारा लोगों को अपनी ओर आज के दिन आप आकर्षित कर सकते हैं। प्रेम संबंधों में सुधार होगा। स्वास्थ्य का ख्याल रखें। आज के दिन क्या करें? आज के दिन भगवान कुबेर का स्मरण करते हुए कुबेराय नमः इस महामंत्र का ग्यारह बार पाठ करके दिन की शुरुआत करके देखिएगा, दिन शुभ होगा। आज के दिन का शुभ अंक नौ, शुभ रंग लाल।
वृषभ राशि, आज का दिन आपके लिए विशेष शुभ साबित होने वाला है। समाज में मान सम्मान पद प्रतिष्ठा की प्राप्ति होगी। साथ ही साथ किसी प्रतिष्ठित व्यक्ति या सरकारी कर्मचारी के द्वारा आज के दिन आपकी सहायता की जा सकती है, जिससे आपका आर्थिक पक्ष मजबूत होता चला जाएगा। परंतु आत्मनिर्भरता बनाए रखने की आवश्यकता है। अपने महत्वपूर्ण कार्यों को बहुत सोच समझ के करने की आवश्यकता है। आज के दिन क्या करना चाहिए? आज के दिन अपने घर के बड़े बुजुर्गों का सम्मान करें, उनका पैर छू करके आशीर्वाद लेकर के फिर दिन की शुरुआत करके देखिएगा, दिन उत्तम से अति उत्तम होता चला जाएगा। आज के दिन का शुभ अंक एक, शुभ रंग सफेद। मिथुन राशि, यदि आज किसी धार्मिक गतिविधि में आप भाग लेते हैं तो आने वाले समय में इसका फल जरूर से जरूर आपको प्राप्त होगा। आज का दिन प्रेम संबंध के लिए सौभाग्यतादायक सिद्ध हो सकता है, परंतु जीवन साथी के प्रति लगाव बढ़ेगा। व्यापारियों के लिए नया व्यापार शुरू करने के लिए आज का दिन उत्तम है। आज के दिन क्या करना चाहिए? आज के दिन अपने घर के देवी देवताओं को प्रणाम करें, सम्मान करें। साथ ही साथ आप आज के दिन पास वाले मंदिर में भगवान देवी देवताओं का आशीर्वाद लें, फिर दिन की शुरुआत करके देखिएगा, दिन उत्तम होता चला जाएगा। आज के दिन का शुभ अंक दो, शुभ रंग हरा। कर्क राशि, आज के दिन थोड़ा सावधानी बरतने की आवश्यकता है, जिसमें वाहन चलाते हुए या अपने किसी कार्यों को करते हुए विशेष सावधानी बरतने की आवश्यकता है। साथ ही साथ अनावश्यक वाद विवाद से बचने की जरूरत है, परंतु अपनी भाषा में संतुलन बनाए रखने की आवश्यकता है, अन्यथा वाद विवाद बहुत गंभीर परिणाम ले आ सकते हैं। अपने कार्यों को पूरी मेहनत के साथ करने की आवश्यकता है। आज के दिन क्या करें? आज के दिन भगवान महामृत्युंजय का स्मरण करते हुए महामृत्युंजयाय नमः इस महामंत्र का ग्यारह बार पाठ करिए, फिर दिन की शुरुआत करके देखिएगा, दिन शुभ होगा। आज के दिन का शुभ अंक तीन, शुभ रंग सफेद। सिंह राशि, आज का दिन थोड़ा रूमानी हो सकता है। अविवाहित लोगों को विवाह का प्रस्ताव आ सकता है। व्यापारियों के लिए कोई नया साझेदार उनके व्यापार में उन्नति का कारक बन सकता है। ससुराल पक्ष से कुछ सहायता प्राप्त हो सकती है आज के दिन, परंतु स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखने की आवश्यकता है। अनावश्यक बाहरी भोजन से आज के दिन बचने की आवश्यकता है। आज के दिन क्या करें? आज के दिन नारी शक्ति का सम्मान करें। माता दुर्गा का स्मरण करते हुए दुर्गा देव्यै नमः इस महामंत्र का ग्यारह बार पाठ करें, फिर दिन की शुरुआत करके देखिएगा, दिन शुभ होगा। आज के दिन का शुभ अंक एक, शुभ रंग सुर्ख लाल।
कन्या राशि, आज आपका स्वास्थ्य थोड़ा ढीला रह सकता है, परंतु अपने छुपे हुए शत्रुओं से आज के दिन विशेष सावधानी बरतने की आवश्यकता है। अपनी रणनीति तथा अपने कार्यों को किसी के साथ साझा न करें, अन्यथा धोखा खा सकते हैं। आज के दिन जहां तक हो सके धन या कोई सामान उधार न लें। यदि आप लेते हैं तो वापस करना मुश्किल साबित हो सकता है। अनावश्यक क्रोध से दूरी बनाएं। और आज के दिन क्या करें? आज के दिन भगवान काल भैरव का स्मरण करते हुए काल भैरवाय नमः इस महामंत्र का पाठ करते हुए दिन की शुरुआत करके देखिएगा, दिन शुभ होगा। आज के दिन का शुभ अंक दो, शुभ रंग हरा। तुला राशि, संतान पक्ष से कोई शुभ समाचार प्राप्त हो सकता है। प्रेम संबंधों में सुधार होगा। आर्थिक उन्नति के कुछ अच्छे संकेत बने हुए हैं। व्यापारियों के लिए व्यापार से संबंधित कोई छोटी बड़ी यात्रा आर्थिक उन्नति का कारक बन सकती है। तो आज के दिन क्या करें? आज के दिन भगवान गणपति का स्मरण करें। विघ्न विनाशिने नमः इस महामंत्र का सात बार पाठ करें, फिर दिन की शुरुआत करके देख लीजिएगा, दिन शुभ होगा। आज के दिन का शुभ अंक तीन, शुभ रंग रेशमी सफेद। वृश्चिक राशि, लग्जरी चीजों से सुख की प्राप्ति के योग बने हुए हैं। यदि आप वाहन, जमीन, मकान खरीदना चाहते हैं तो आज का दिन आपके लिए शुभ संकेत दे रहा है। जीवन साथी से मधुर संबंध बना के रखने की आवश्यकता है। अनावश्यक धन खर्ची से बचने की बेहद आवश्यकता है। आज के दिन क्या करें? आज के दिन भगवान शिव का स्मरण करते हुए ओम नमः शिवाय इस महामंत्र का ग्यारह बार पाठ करें, फिर दिन की शुरुआत करके देखिएगा। आज के दिन का शुभ अंक चार, शुभ रंग लाल। धनु राशि, आज के दिन अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए कुछ विशेष परिश्रम करने पड़ सकते हैं। इस परिश्रम में आपके भाई, बंधु, मित्र, पड़ोसी आपकी सहायता भी कर सकते हैं। वाहन आदि बहुत सावधानी पूर्वक चलाएं। अनावश्यक बाहरी भोजन करने से बचने की आवश्यकता है। आज के दिन क्या करना चाहिए? आज के दिन हनुमान जी महाराज की आराधना करना चाहिए, पूजा करना चाहिए। ओम हंग हनुमते नमः इस महामंत्र का तीन बार पाठ करें, फिर घर से अपने दिन की शुरुआत करें, दिन शुभ होगा। आज के दिन का शुभ अंक पाँच, शुभ रंग पीला।
मकर राशि, आज का दिन धन प्राप्ति के लिए विशेष शुभ है। वाणी के द्वारा मुश्किल से मुश्किल कार्यों को सिद्ध कर सकते हैं। वाहन आदि चलाते समय विशेष सावधानी रखने की जरूरत है, परंतु इससे भी ज्यादा आवश्यक है कि आज के दिन आप वाद विवाद से दूरी बनाएं। आज के दिन क्या करें? आज के दिन माता सरस्वती का स्मरण करते हुए सरस्वती नमः इस महामंत्र का पाठ करके दिन की शुरुआत करके देखें, दिन शुभ होगा। आज के दिन का शुभ अंक छह, शुभ रंग काला। कुंभ राशि, आज का दिन आपके लिए विशेष शुभ है। घर में उत्सव जैसा माहौल रह सकता है। आर्थिक पक्ष मजबूत होता चला जाएगा। घर में प्रसन्नता का भाव बना रहेगा। अहंकार की भावना को आज के दिन त्यागने की जरूरत है, अन्यथा कुछ दिक्कतें आपके साथ बन सकती हैं। आज के दिन क्या करना चाहिए? आज के दिन माता महामयी लक्ष्मी का स्मरण करते हुए, साथ में भगवान नारायण का स्मरण करते हुए लक्ष्मी नारायणाभ्याम नमः इस महामंत्र का ग्यारह बार पाठ करिएगा। दिन की शुरुआत करके देखिएगा, दिन शुभ होगा। आज के दिन का शुभ अंक सात, शुभ रंग काला। मीन राशि, आज का दिन अपव्यय तथा उदासी को दर्शा रहा है। हो सकता है प्रत्येक क्षेत्रों में निराशाजनक परिणाम प्राप्त हों, लेकिन घबराने की आवश्यकता नहीं है। प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन उत्तम साबित हो सकता है। तो आज के दिन क्या करें जिससे कि माता महामाई लक्ष्मी की कृपा प्राप्त हो? तो माता लक्ष्मी का स्मरण करते हुए गजलक्ष्मी नमः इस महामंत्र का तीन बार पाठ करें, फिर दिन की शुरुआत करके देखिएगा, दिन शुभ होगा। आज के दिन का शुभ अंक आठ, शुभ रंग पीला। आज का यह कार्यक्रम यहीं समाप्त होता है। मैं आपके लिए फिर लेके आऊँगा गुड लक राशिफल, लेकिन पॉलिटिक्स, स्पोर्ट, बिजनेस की तमाम खबरों को देखने के लिए आप हमारे साथ बने रहें। कार्यक्रम को ज़रूर शेयर और सब्सक्राइब करें। नमस्कार।
देश और दुनिया से जुड़ी सभी प्रमुख खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएँ। साथ ही हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।